Hello everyone, welcome back to our channel. आज की जो वीडियो है वो mcqs पे बेस्ड है, जो कि ecology और environment पे जो हम आज MCQs करने वाले हैं, जो प्रीवियस ईयर्स में काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ चुके हैं पहले के, वो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। जो लोग JKSSB Finance Account Assistant के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छी ये वीडियो होने वाली है। प्लस अगर आप एनडीए, सीडीएस के लिए या रेलवे के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तब भी आपके लिए काफ़ी अच्छी ये वीडियो रहने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आपको environment और ecology से रिलेटेड कुछ आपको क्वेश्चंस दूंगी, जिसके आप क्वेश्चंस अपने साथ साथ टिक करते चलो, प्लस मेरे भी आंसर देखते रहो, देखते रहो कि आपकी प्रिपरेशन कितनी अच्छी चल रही है और आपको और कितना प्रिपेयर करने की ज़रूरत है। Let's quickly just jump into our video. आज की जो वीडियो का पहला क्वेश्चन है वो है which of the following country has the highest biodiversity. आपको कंट्रीज़ के नाम दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें से हाईएस्ट बायोडाइवर्सिटी किस कंट्री की है, इंडिया, ब्राज़ील, रशिया या साउथ अफ्रीका। तो I really hope आपने अभी तक अपने आंसर टिक कर लिए हो। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option B, Brazil. Brazil has the highest biodiversity. अगर मैं बात करूँ ब्राज़ील की तो सिर्फ अकेले one tenth of the world's overall species जो हैं वो ब्राज़ील में ही हैं। और इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो आपको ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं इंडिया का कौन सा रैंक है, तो India is on eighth spot. अगर बायोडाइवर्सिटी के रैंक के हिसाब से बात करूँ तो इंडिया का एट्थ रैंक है। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, Red data book provides data on. Red data book जिसका नाम है उसको, उसमें किस टाइप का डेटा मिलता है उसे हमें, अगर हमें क्वेश्चन कुछ इस टाइप के आ जाएगा कि रेड डेटा बुक जो है वो क्या है, वो किस चीज़ के बारे में हमें डिपिक्ट करती है, रेड लाइंस के बारे में, रेड बर्ड्स के बारे में, list of plants and animals के बारे में या एंडेंजर्ड प्लांट्स एंड एनिमल्स के बारे में। ये क्वेश्चन नियर अबाउट पिछले तीन चार साल से जो के जो ऐसे JKSSB के जो क्वेश्चंस हो रहे हैं, जो एनडीए के क्वेश्चंस हो रहे हैं, मतलब मैं इनमें मैंने जो क्वेश्चन पेपर में जो मैंने कॉमन क्वेश्चन जो देखा है ना वो यही है कि अगर environment की बात हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि रेड डेटा बुक का बारे में कंसर्न नहीं हो। तो अगर मैं पूछूं आपको कि रेड डेटा बुक जो है वो किसके लिए लिखी गई है, वो उसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया, तो रेड डेटा बुक जो है वो प्रोवाइड, वो एक टाइप का ना स्टेट डॉक्यूमेंट है, मतलब एक टाइप की हमारी बुक आ जाती है जिसमें क्या होता है कि रेयर और एंडेंजर्ड एनिमल्स, प्लांट्स और फंजाई जो हैं उनके बारे में जो है डेटा डील लिया जाता है। मतलब अगर कोई स्पीशीज़ एंडेंजर्ड है तो उनके बारे में वहाँ पे रिकॉर्ड में लिखा जाता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option D, endangered plants and animals. Red data book provides data on endangered plants and animals. तो option D is the correct option here. I really hope कि आपका भी सही आंसर आया हो। क्वेश्चन नंबर थर्ड रहता है, a very large ecosystem on land having distinct type of vegetations and wildlife is called as.
एक लार्ज इकोसिस्टम लैंड के ऊपर जिसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ्स रहते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं? ऑप्शन मैं बता देती हूँ, ecology, बायोम, बायोडाइवर्सिटी या बायोस्फीयर रिजर्व। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी बायोम। बायोम क्या चीज़ है? बायोम एक कम्युनिटी है प्लांट्स एंड एनिमल्स की, जो कि मतलब अगर मैं बायो सिंपल लेमन लैंग्वेज में बात करूँ तो बायोम का मतलब है कि एक ऐसी community of plants and animals जो कि नेचुरली किसी जगह पे अकर कर रहे हैं और एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स जो है आपस में शेयर कर रहे हैं। मतलब अगर कोई भी एक जगह है, कोई भी अगर हम एक एक जोन को हम ले लें, एक एक पॉइंट को हम ले लें, तो उस एरिया की जितने भी प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं नेचुरली अकरिंग, तो उन प्लांट्स और एनिमल्स की नेचुरल अकरिंग को हम वो जो उस एरिया को हम बोलेंगे बायोम, क्योंकि वो एक कॉमन जो है एक कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो शेयर कर रहे होंगे आपस में। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट रहेगा तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं उसका आंसर ज़रूर करूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following types of forest occupies the largest area in India. आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन से टाइप ऑफ फॉरेस्ट जो है वो लार्जेस्ट एरिया ऑक्यूपाई करता है हमारे इंडिया में। ऑप्शन है tropical moist deciduous forest, B sub tropical dry evergreen forest, montane wet temperature forest या फिर ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है मैं बता दूं वो है option A tropical moist deciduous forest. तो अगर मैं बात करूँ ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट कौन से होते हैं, तो ये इसमें क्या होता है कि tropical moist deciduous forest is a mixture of trees and grasses. ऐसी जगह यहाँ पे ट्रीज और ग्रासेस आपको मिक्स फॉर्म में मिल जाएंगी। और ये बेसिकली अगर इस फॉरेस्ट की मैं बात करूँ तो कहाँ पे आपको मिलता है, तो ये बेसिकली आपको ऐसी जगहों पे मिल जाएगा यहाँ पे जो रेनफॉल है वो मॉडरेट रहता है, मतलब moderate rainfall of hundred to two hundred centimetre per annum का जो आपको रेनफॉल देखने को मिल जाएगा, उस एरिया पे आपको इस टाइप के फॉरेस्ट मिलेंगे। तो इंडिया में जो फॉरेस्ट लैंड है ऑक्यूपाई, सबसे ज़्यादा एरिया जो ऑक्यूपाई किया हुआ किस टाइप के फॉरेस्ट ने किया हुआ, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। और ये कौन से एरिया में रहता है, जहाँ पे रेनफॉल जो है वो मॉडरेट टाइप का रहता है। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। Which of the following is the first national park of India. आपको ऑप्शंस में बताना है कि uh, इसमें से first national park of India कौन सा है। इंडिया में सबसे पहला जो नेशनल पार्क बना था वो कौन सा था? पेरियार, राजाजी, जिम कॉर्बेट और बांदीपुर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option C Jim Corbett. Jim Corbett जो है वो इंडिया का पहला नेशनल पार्क था और जिसकी अगर मैं बात करूँ तो 1936 में इसको बनाया गया था। इसका तो पहले इसको हैरली नेशनल पार्क भी कहा जाता था, बट फिर उसको उसके बाद उसका नाम चेंज हुआ तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के नाम से इसको जाना गया। जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क जो था वो 1936 में बनाया गया था to protect endangered Bengal tiger को। और जिसकी मैं अगर बात करूं तो ये नैनीताल उत्तराखंड में है अभी। आपको क्वेश्चन घुमा के भी आ सकता है, नाइनटीन यही पूछा जा सकता है कि जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है वो उसकी कंस्ट्रक्शन कब हुई थी, तो इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डे, उसका जो कंस्ट्रक्शन डे है वो है 1936 में।
तो 1936 में जिम कॉर्बेट जो कि इंडिया का नेशनल पार्क है फर्स्ट, वो उसकी कंस्ट्रक्शन हुई थी। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है हमारे पास, name the forest in which teak is the most dominant species. आपको उस फॉरेस्ट का नाम बताना है जिसमें जहाँ पे टीक जो स्पीशीज़ है वो सबसे ज़्यादा आपको मिलेगी। टीक की अगर मैं बात करूँ तो टीक जो है वो एक ट्रॉपिकल हार्डवुड ट्री की स्पीशीज़ है, जो कि इन द फॉर्म ऑफ, जिसको हम बोल सकते हैं टीक जो है वो एक लार्ज डेसिडियस ट्री की फॉर्म में है। और इसकी अगर हम बात करें कि कौन से फॉरेस्ट में मिलता है तो ये तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में, tropical thorn forest and shrubs में, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट में या मैंग्रोव फॉरेस्ट में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है मैं उसकी बता दूं तो इसका option C is the correct option here. Tropical deciduous forest में हमें जो ये स्पीशीज़ है टीक, जो कि ट्रॉपिकल हार्डवुड ट्री की नाम से जाना जाता है, तो ये हमें वहाँ पे देखने को मिलता है। कहाँ पे? ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट में। नेक्स्ट सेवेंथ क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। Which part of the Himalayas are covered with dense forest? Himalayas का, हिमालय जो है उसका कौन सा जो एरिया है, कौन सा पार्ट है जहाँ पे डेंस फॉरेस्ट से वो कवर हुआ है? Southern part, northern part, eastern या वेस्टर्न? मतलब हिमालय का कौन सा पार्ट है जहाँ पे डेंस फॉरेस्ट है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option, option C eastern. Eastern जो हिमालय का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पे डेंस फॉरेस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन है, acid rains are produced by. Acid rains जो हैं वो किसकी वजह से होती है? मतलब क्या आपको ऑप्शन मैं बताती हूँ फिर आपको मेरे को आंसर करना है। Excess NO2 and SO2 from burning fossil fuels, excess production of NH3 by industry and coal gas, excess release of carbon monoxide by incomplete combustion या excess formation of CO2 by combustion and animals and animal respiration. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, तो अगर मैं बात करूँ एसिड रेन की, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो है वो मैं सबसे पहले आपको बता देती हूँ, फिर इसके रीजंस बता देती हूँ मैं। एसिड रेन जो है वो प्रोड्यूस होती है due to the excess NO2 and SO2 from burning fossil fuel. जब फॉसिल फ्यूल्स को हम बर्न करते हैं तो उसमें एक्सेस ऑफ NO2 और SO2 निकलते हैं, ऑक्साइड्स नाइट्रोजन के और सल्फर के ऑक्साइड्स वहाँ से रिलीज होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि एसिड रेन्स की शिकायतें होनी शुरू होती है। और एसिड रेन क्यों होती है, किसकी वजह से? क्योंकि क्या होता है कि प्रेसिपिटेशन जब होती है ड्यूरिंग एसिड रेन, तो उसमें क्या होता है कि जो environment का वो जो पीएच है वो पीएच वैल्यू घट के लेस देन फाइव, फाइव से भी कम में होना शुरू हो जाती है, मतलब एसिडिक होना शुरू हो जाती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option A, excess NO2 and SO2 from burning fossil fuels. Next ninth question पे आ जाते हैं हम अपने। Which one is not a pollutant normally? आपको ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इसमें से बताना है कि नॉर्मली इसमें से पॉल्यूटेंट कौन सा नहीं है। Hydrocarbon, carbon dioxide, carbon monoxide या कार्बन डाइऑक्साइड। तो देखा जाए तो ये चारों ही जो हैं वो पॉल्यूटेंट्स हैं, बट आपको यहाँ से एक चीज़ दिखेगी, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड को देख के लगेगा कि यहाँ पे एक ऑप्शन कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है। कैसे हो सकता है? क्योंकि जो अगर मैं बता, बात बताऊँ कि कॉमन गैसेस जो पोल्यूटेंट्स है वो ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, फिर ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन भी गैसियस पॉल्यूटेंट्स में आते हैं, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर भी गैसियस पॉल्यूटेंट्स में आते हैं। बट कार्बन डाइऑक्साइड को हम पॉल्यूटेंट में नॉर्मली हम नहीं लेते हैं। क्यों? क्योंकि जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो by the process of photosynthesis क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन की रेशियोज को मेंटेन कर देते हैं। मतलब ह्यूमंस जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं वो प्लांट्स ग्रैब कर लेते हैं during the process of photosynthesis. तो उससे क्या होता है कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की जो रेशियो है एनवायरनमेंट में वो बैलेंस हो जाती है। तो इसकी वजह से हम कार्बन डाइऑक्साइड को यूजुअली क्या करते हैं, वो हम पोल्यूटेंट्स में नहीं लेते हैं हम। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है option C, carbon monoxide. Next tenth question है हमारे पास, green house effect is warming due to. Green house effect की मेन uh, रीजन किसकी वजह से है? Infrared rays reaching the earth, moisture layer in the atmosphere, increase in temperature due to increase in carbon dioxide concentration of atmosphere, the ozone layer of atmosphere. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट किसकी वजह से हो रहा है? ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात करूं अगर मैं तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option C, increase in temperature due to increase in carbon dioxide concentration of atmosphere. Atmosphere में क्या हो रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है और उसकी वजह से क्या है कि जो एटमॉस्फेयर है वो गर्म होता जा रहा है, वार्मिंग होना शुरू हो गई है और उसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट होना शुरू हो गया। इसको हम ग्लोबल वार्मिंग भी कह सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस इफेक्ट एक ही चीज़ है और इसके लिए जो गैसेज रिस्पॉन्सिबल हैं उसको हम ग्रीन हाउस गैसेज कहते हैं। जैसे कि जो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड आ गई, फिर मीथेन गैस आ गई, तो इनको हम इसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो वार्म हो रहा है और उसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट का प्रॉब्लम आ रही है, जिससे काफ़ी ज़्यादा हेल्थ इश्यूज रह रहे हैं, स्किन ऑर्डर स्किन डिसऑर्डर्स भी आपको देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट इलेवेंथ क्वेश्चन है, soil conservation is, soil conservation का क्या मतलब है? Conservation of sterile soil into fertile soil, aeration of soil, erosion of soil या फिर प्रोटेक्शन अगेंस्ट लॉस। तो इसकी अगर मैं बात करूँ सॉइल की, तो सॉइल जो है हमारी, आपको ये तो पता है सॉइल हमारी मिट्टी है, बट सॉइल का जो अगर मैं बेसिक डेफिनेशन पे आ जाऊँ तो जो हम अर्थ का जो टॉप कवर है जिसमें प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं उसको हम सॉइल बोलते हैं। हमारी जो अर्थ क्रस्ट है उसका जो टॉप मोस्ट लेयर है जहाँ पे प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं तो उसको ही हम सॉइल बोलते हैं। तो इसको अगर मैं सॉइल कंजर्वेशन की बात करूँ तो कंजर्व का मतलब यही है कि सॉइल कंजर्वेशन का मतलब ये है कि फर्टाइल सॉइल को उसके लॉसेस से बचाना, मतलब फर्टाइल सॉइल जो हमारी उपजाऊ वाली मिट्टी है, जो हमारी वहाँ पे कुछ हम लगा सकते हैं, तो उसको हमने डैमेज होने से बचाना है। जैसे कि अगर डैमेजेस किस टाइप के डैमेजेस, जैसे कि रेनफॉल के थ्रू नहीं बह जाए, ड्रेनेज नहीं हो जाए, उसके बाद फ्लड के लिए नहीं बह जाए, तो इसको सॉइल कंजर्वेशन का मतलब एक ही है, option D, protection against loss. तो सॉइल कंजर्वेशन का इसका करेक्ट ऑप्शन क्या, option D, protection against loss.
नेक्स्ट ट्वेल्थ क्वेश्चन है, the relation between algae and fungi in lichen is. Algae और फंजाई में आपस में क्या रिलेशन? ये क्वेश्चन 2014 के JKSSB का जो पेपर था उसमें आपको पूछा गया था कि the relation between algae and fungi में क्या रिलेशन है, सिम्बियोसिस, पैरासिटिज्म, कॉमनलिज्म या प्रोटोकॉर्पोरेशन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए सिम्बियोसिस। सिम्बियोसिस में क्या होता है कि जो एल्गे और फंजाई हैं ये आपस में एक दूसरे से बेनिफिटेड है। मतलब अगर, अगर हम इनकी बात करेंगे आपस में रिलेशन क्या है, तो सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है दोनों में, दोनों आपस में एक दूसरे से बेनिफिट ले रहे हैं, दोनों बेनिफिटिंग है एक दूसरे से। अगर मैं फंजाई की बात करूँ तो फंजाई क्या है, वो सपोर्ट कर रही है एल्गे को विद द हेल्प ऑफ, उसको एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर में हेल्प करती है। जो फंजाई है वो सपोर्ट करती है एल्गे को in the absorption of water, while अगर एल्गे की बात करूँ तो वो फंजाई को फूड प्रोवाइड करने में हेल्प करती है। तो इस वे से इन दोनों का आपस में सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है। तो option A is the correct option here. Next thirteen question है, gas release during Bhopal gas tragedy. Bhopal gas tragedy के बारे में आपने सबने सुना ही होगा, पर वो उस ड्यूरिंग में आपको कौन सी गैस जो है वो रिलीज हुई थी और उसके क्या इफेक्ट्स है ये तो आपको पता ही होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूँ कि कौन सी गैस रिलीज हुई थी तो option A is the right answer here, methyl isocyanate. Methyl isocyanate उस टाइम क्या हुआ, रिलीज हुई थी। अगर प्लांट की बात करूं तो आपको ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन से प्लांट से रिलीज हुई थी, तो उस प्लांट का नाम था, केमिकल प्लांट जो था वो था यूनियन कार्बाइड। यूनियन कार्बाइड नाम का एक प्लांट था जहां से मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस थी वो रिलीज़ हुई थी, जिसकी वजह से मोर देन टू थाउजेंड पीपल की डेथ हो गई थी। और अगर मैं बात करूँ अभी के प्रेजेंट सिनेरियो की, तो अभी भी वहाँ पे जो लोग हैं वो डिजीज़ से सफ़र कर रहे हैं, diseases like deficiency of eyes, eyes problem, hearing problem, तो काफ़ी ज़्यादा उनको उनमें ये चीज़ सिम्टम्स उनमें देखी जा रही हैं अब अगली अपकमिंग जो जनरेशन हैं उनमें भी। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन है, डिफॉरेस्टेशन विल डिक्रीज. डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या चीज़ डिक्रीज हो जाएगी? Soil erosion, soil fertility, landslides या ऑप्शन डी रेनफॉल। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी रेनफॉल। क्या होगा कि फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या है? डिफॉरेस्टेशन में क्या होता है कि पेड़ों को काटना, deforestation, excess of cutting of trees is known as deforestation. तो डिफॉरेस्टेशन में क्या होता है कि फॉरेस्टेड एरिया जो होता है उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है नॉन फॉरेस्टेड लैंड में। तो अगर uh, क्या होगा कि अगर जैसे डिफॉरेस्टेशन होगी, डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या होगा कि ट्रांसपायरेशन में डिक्रीज आ जाएगी, ट्रांसपायरेशन डिक्रीज होगी तो एयर का जो टेम्परेचर है वो राइज करना शुरू हो जाएगा, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। उसकी वजह से क्या होगा कि जो एयर में वाटर कंटेंट है वो डिक्रीज हो जाएगा और उसकी वजह से रेनफॉल डिक्रीज हो जाएगी। तो रेनफॉल डिक्रीज होगी तो उससे क्या होगा, उससे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो सफ़र करेंगे। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी रेनफॉल। डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या कम हो जाएगा, रेनफॉल।
नेक्स्ट फिफ्टींथ क्वेश्चन है, renewable source of energy is, चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से आपको बताना है कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कौन सा है इसमें से। रिन्यूएबल सोर्स मतलब कि जिसको हम नेचुरल प्रोसेसेस से दोबारा रीजनरेट कर सकते हैं। नॉन रिन्यूएबल हो गए जिनको हम नेचुरल प्रोसेसेस से दोबारा जनरेट नहीं कर सकते हैं, और रिन्यूएबल हो गए जिससे हम नेचुरल प्रोसेसेस से जनरेट कर सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन ए बायोमास। कोल को हम जनरेट नहीं कर सकते, पेट्रोल खत्म हो जाएगा नहीं कर सकते, केरोसिन खत्म हो जाएगा नहीं कर सकते, बायोमास खत्म हो जाएगा हम उसको रीजनरेट कर सकते हैं वाया नेचुरल प्रोसेसेस। तो बायोमास क्या चीज़ है कि लिविंग और uh, जो रिसेंटली डेड बायोलॉजिकल मटेरियल है उसको हम बोलते हैं बायोमास, जिसको हम क्या कर सकते हैं एज फ्यूल यूज़ कर सकते हैं या फिर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं। तो रिन्यूएबल सोर्सेज में से कौन सा है? Option A biomass. Next sixteen question है हमारे पास, the upper part of sea या एक्वेटिक इकोसिस्टम कंटेन, जो हमारा सी होती है या फिर एक्वेटिक इकोसिस्टम है उसका जो अपर पार्ट है उसको क्या बोलते हैं? Plankton, nekton, plankton and nekton दोनों बोलते हैं या बेंथोस। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए प्लैंकटॉन। प्लैंकटॉन की अगर मैं बात करूँ तो प्लैंकटॉन क्या चीज़ होती है जो पैसिवली अपर लेयर पे, जो वाटर की जो अपर लेयर पे पैसिवली जो चीज़ फ्लोट कर रही होती है उसको हम बोलते हैं प्लैंकटॉन्स। तो अपर पार्ट सी का उसको क्या बोलते हैं? प्लैंकटॉन। अगर नेक्टॉन की मैं बात करूँ तो नेक्टॉन भी मतलब स्विम कर रहे होते हैं, बट वो एक्टिवली स्विम कर रहे होते हैं। ये पैसिवली होता है, ये एक्टिवली स्विम कर रहा होता है। और बेंथोस जो होता है वो तो सी बॉटम में होता है, तो ये तो होगा नहीं ऑप्शन में। और अगर मैं बात करूँ प्लैंकटॉन्स की, तो प्लैंकटॉन जो है वो प्रोड्यूसर्स होते हैं और साथ में इनको इनकी जो नंबरिंग होती है वो लार्ज नंबर होती है, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन है, deep black soil is productive due to high proportion of, जो डीप ब्लैक सॉइल आपको देखने को मिलती है उसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी हाई होती है, वो किसकी वजह से होती है? सैंड एंड जिंक की वजह से, gravel and calcium, clay and humus या सिल्ट एंड अर्थवॉर्म की वजह से। तो काफ़ी बच्चे इसको सिल्ट एंड अर्थवॉर्म करके आ जाएंगे, जो कि रॉन्ग आंसर है। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है clay and humus. Deep black soil जो होती है वो प्रोडक्टिव होती है क्ले एंड ह्यूमस की वजह से। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि जो इस ये जो डीप ब्लैक सॉइल होती है इसमें डेड और डिके होता है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का डेड एंड डिके प्रेजेंट होता है, और ये रिच इन न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसमें इस इस सॉइल को अगर मैं बोलूँ तो रिच इन न्यूट्रिएंट्स है, इसको काफ़ी ज़्यादा रिकमेंडेबल, अगर आपको किसी चीज़ की कल्टिवेशन करनी है, अच्छी कल्टिवेशन करनी है, तो ये जो सॉइल है ये रिकमेंड की जाती है। नेक्स्ट एटीन क्वेश्चन है, the percentage of oxygen and carbon dioxide in the atmosphere is, हमारा जो एटमॉस्फेयर में उसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की जो परसेंटेज है कॉन्स्टिट्यूशन की वो क्या है?
Option A, option B, option C, option D. ये काफ़ी कंफ्यूजिंग आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको वहाँ पे बड़े वाइजली चूज करने हैं अपने ऑप्शंस को, अपने क्लियर रहना है अपने व्यूज़ को लेके। आपको जैसे ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन ए दिखेगा, यहाँ पे 20.95% और 0.04% आपको टिक कर देना है सिंपली। ऑक्सीजन का कितना परसेंटेज है 20.95 और CO2 का कितना, अ, वो है परसेंटेज है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी एटमॉस्फेयर में 0.04% का। नेक्स्ट नाइनटीन क्वेश्चन है, the natural residence of every organism is, हर एक ऑर्गेनिजम्स का अपना एक नेचुरल रेजिडेंस होता है, उसको क्या बोलते हैं? सॉरी, यहाँ पे रेजिस्टेंस नहीं है, यहाँ पे रेजिडेंस है, यहाँ पे, अ, रेजिडेंस जहाँ पे रहते हैं उस जगह को बोलते हैं। ये थोड़ा ये करेक्शन है, वर्ड का स्पेलिंग मिस्टेक है। तो the natural residence of any organisms is biome बोलते हैं, निशे बोलते हैं, हैबिटाट बोलते हैं, हैबिट बोलते हैं। तो ये तो आपको सबको पता है, अगर आपने एनवायरनमेंट का थोड़ा सा भी एबीसी भी पढ़ा हुआ है, एक बेसिक कंसेप्ट भी पढ़ा हुआ है, तो आपको पता चल जाएगा कि हर एक ऑर्गेनिज्म का जो बेसिक जो, अ, नेचुरल हैबिटाट होता है, नेचुरल रेजिडेंस होता है, उसको हम बोलते हैं हैबिटाट। तो इसका option C is the right option here. Next 20 question है, what is the name of the feature that allows an organism survive in conditions of an its habitat? उस फीचर को क्या बात, क्या बोलते हैं जिसके अकॉर्डिंगली क्या होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो अपने जो हैबिटाट है उसका, उसके अकॉर्डिंगली अपनी कंडीशंस के अकॉर्डिंगली सर्वाइव करता है। मतलब अगर हम अपने घर पे रह रहे हैं तो अगर हम अपने घर से किसी दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं तो हम मर थोड़ी जाते हैं वहाँ पे, हम उस सिचुएशन के अकॉर्डिंगली सर्वाइव करना सीख जाते हैं। तो उस फीचर को जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ये चीज़ स्पेशलिटी होती है, तो उस फीचर को क्या बोलते हैं? एडजस्टमेंट, अडाप्टेशन, एक्यूमुलेशन या अडाप्टिव वेरिएशन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है अडाप्टेशन। मतलब हम लोग क्या कहते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में एक स्पेशलिटी होती है कि वो दूसरी जगह जाके, अ, उस जगह के जो क्लाइमेट है, वहाँ के जो, अ, कंडीशंस हैं, उनको उसके अकॉर्डिंगली अपने आप को अडाप्टेशन कर लेता है, अपनी अडाप्ट कर लेता है। तो इसका option B is the correct option here. Next twenty first question है, which statement is correct with respect to food chain? Food chain के रिलेटेडली यहाँ पे आपको, अ, चार, अ, यहाँ पे टर्म्स दी हुई हैं, इसमें से करेक्ट कौन सी वाली है? Every component of food chain forms trophic level. Food chain का हर एक कंपोनेंट जो है ट्रॉफिक लेवल बनाता है। Interrelation between, uh, different food chain is known as a food web. जो फूड चेन के बीच में जो रिलेशन, इंटर रिलेशनशिप होता है उसको फूड वेब बोलते हैं। All the chains formed by nutritional relations is use to understand energy flow. जितनी भी चेन्स बनाई जाती हैं न्यूट्रिशनल रिलेशंस में वो एनर्जी फ्लो को अंडरस्टैंड करने में समझ आती है या ऑल ऑफ द वर्क। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन ए है। Option A is a correct option है कि जितने भी फूड के, फूड चेन के कंपोनेंट्स होते हैं वो ट्रॉफिक लेवल्स बनाते हैं।
नेक्स्ट ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन है, इन ए इकोसिस्टम, ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप चाहे इंपॉर्टेंट लिख सकते हो क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पेपर्स में पूछा। अगर आप सी डी एस के पेपर देखो, रेलवे के पेपर देखो, एस एस सी के पेपर देखो, एस एस बी के पेपर देखो, तो ये आपको काफ़ी जगह ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। In an ecosystem the energy flow is always, ecosystem में जो एनर्जी का फ्लो है वो ऑलवेज कैसा होता है, unidirectional, bidirectional, in any direction या ऑलवेज डाउन डायरेक्शनल। तो कौन सी डायरेक्शन में होता है? Option A is the correct option here without any doubt. आपको जब भी ये क्वेश्चन दिखे आपको बिना ऑप्शन को देखे सीधे आपको यूनिडायरेक्शनल ऑप्शन को ढूंढना है। तो unidirectional option is the correct option here. किसी भी इकोसिस्टम का जो एनर्जी फ्लो है वो हमेशा क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल। नेक्स्ट ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। What is true of the ecosystem? Ecosystem के बारे में आपको चार कंडीशंस दी हुई हैं, आपको बताना है इसमें से इकोसिस्टम के बारे में ट्रू कौन सी वाली है। फर्स्ट है primary consumers are least dependent upon producers. जो प्राइमरी कंज्यूमर्स है वो प्रोड्यूसर्स पे कम डिपेंडेंट है, लीस्ट डिपेंडेंट है। Primary consumers outnumber producers, primary consumers जो है वो प्रोड्यूसर से ज़्यादा है, या producers are more than primary consumers, या प्रोड्यूसर्स जो है प्राइमरी कंज्यूमर से ज़्यादा है, या फिर last option secondary consumers are the largest and more powerful. जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं वो सबसे ज़्यादा हैं और सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट है, producers are more than primary consumers. इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं बात करूं कि सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि इकोसिस्टम क्या चीज़ है। इकोसिस्टम में हमारे क्या होते हैं, लिविंग और नॉन लिविंग दोनों प्रेजेंट होते हैं। इकोसिस्टम में हमारी लिविंग एंटिटीज़ भी होती हैं और नॉन लिविंग एंटिटीज़ भी होती हैं, जिसमें अगर मैं बात करूं तो ये क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं आपस में by means of food chains या फिर केमिकल चेन्स के थ्रू ये आपस में बात करते हैं, आपस में कम्युनिकेट करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जैसे उनकी जो कम्युनिकेशन होता है आपस में, जो रिलेशन होता है, इंटरेक्शन होता है, उसकी वजह से जो होता है एनर्जी का फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो इस केस में क्या होता है कि प्रोड्यूसर्स जो हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर से ज़्यादा है, और प्रोड्यूसर्स कम हो जाएंगे तो हौच पौच होना शुरू हो जाएगा, प्राइमरी कंज्यूमर्स क्या खाएंगे, तो इसलिए प्रोड्यूसर्स को जो क्वांटिटी है वो प्राइमरी कंज्यूमर से ज़्यादा है। तो option C is the correct option here. अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, मैं उसका आंसर ज़रूर करूंगी। In an ecosystem which one shows the one way passage. Ecosystem में इनमें से चार ऑप्शन में से वन वे पैसेज क्या शो करता है? Option A free energy, B carbon, C nitrogen या डी पोटेशियम। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A free energy. Ecosystem में फ्री एनर्जी क्या होता है कि बिहेवियर होता है ना जो एनर्जी का इकोसिस्टम में, उसी को हम एनर्जी बोलते हैं। एनर्जी का जो बिहेवियर है उसी को एनर्जी फ्लो कहा जाता है। और आ, क्या होता है कि एनर्जी फ्लो यूनिडायरेक्शनल होती है, यूनिडायरेक्शनल की वजह से ही उसका क्या होता है, एक एक वे पैसेज उसका बनता रहता है।
जैसे अगर मैं बात करूँ इसकी एक एग्जांपल दे दूँ तो जैसे सोलर रेडिएशन आती हैं, सोलर रेडिएशन कौन लेता है? प्रोड्यूसर लेते हैं। प्रोड्यूसर हर्बीवोर्स खा जाते हैं, हर्बीवोर्स को कौन खाता है? कार्निवोर्स। तो एक ही यूनिडायरेक्शनल है ये, यूनिडायरेक्शनल और एक वे पैसेज है इसका, ये रिवर्स नहीं कर सकते हम। वन वे पैसेज कौन सी? फ्री एनर्जी, मतलब एक, एक वे ही, एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रही है एनर्जी, इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते इस एनर्जी को। अब बाकी जो तीन ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से कोई भी वन वे पैसेज नहीं है, सिर्फ free energy one way passage है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, major aerosol polluted in jet plane emission is. आपको और चार ऑप्शन है, जो सल्फर डाइऑक्साइड है major aerosol pollutant, carbon monoxide है, मीथेन है, फ्लोरोकार्बन है। तो एरोसोल्स की अगर मैं बात आपको बता दूं पहले कि एरोसोल्स क्या चीज़ है, बच्चे कंफ्यूज हो रहे होगे आप। तो एरोसोल्स क्या होते हैं? क्लोरोफ्लोरो हाइड्रोकार्बन कंपाउंड होते हैं जो कि एयर में रिलीज होते हैं। कब? जब कि क्या होता है कि जब जेट प्लेन्स आपके चलते हैं तो विद फोर्स क्या होता है कि in the form of vapours ये आपकी एनवायरनमेंट पे रिलीज हो जाते हैं। इसका जो मेन सोर्स है इनका एरोसोल्स का वो जेट प्लेन्स ही हैं। जेट प्लेन्स की वजह से ही ये जो एरोसोल्स हैं ये एयर के कंटेक्ट में आना शुरू होते हैं in the form of vapours. तो ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स होते हैं ये कार्बन डाइऑक्साइड को, जो हमारी ओजोन लेयर है उसको भी डिप्लीट करते हैं। ओजोन लेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक, काफ़ी डेंजरस और हार्मफुल है ये। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option D fluorocarbon. Major aerosol pollutant in jet plane emission is, वो है फ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, the Nagzira wildlife sanctuary is located in which state? Nagzira wildlife sanctuary जो है वो कौन सी स्टेट में प्रेजेंट है? Option A Himachal, Jammu and Kashmir, Maharashtra या नागालैंड। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। तो जो नाजगिरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो महाराष्ट्र में प्रेजेंट है। महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो ये भंडारा डिस्ट्रिक्ट और गोंदिया डिस्ट्रिक्ट के बीच में है। अगर इसमें बात करूँ, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करूँ तो इसमें approximate thirty four species of mammals हैं, one sixty six species of birds हैं और thirty six species of reptiles present है। काफ़ी अच्छी और काफ़ी बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये महाराष्ट्र में जो प्रेजेंट है। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन की बात करूँ मैं अगर तो which among the following is widely used herbicide? आपको ऑप्शंस में मैं पहले बता दूं तो इनमें से कौन सा है जो है वो मोस्ट वाइडली और most commonly used herbicide use किया जाता है। हर्बिसाइड मतलब जो हर्ब, तो इसका ऑप्शन है two four D, T C D D, limonene या विनेगर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A two four D. Two four D जो इसका मेन नाम है, जो इसका कॉमन नेम है वो है डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड। तो अगर आपको इस टाइप से भी क्वेश्चन आ सकता है कि टू फोर डी की फुल फॉर्म क्या है, तो इसको आपको लिखना है टू फोर डी की फुल फॉर्म है डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड, जिसको अभी ऐसे कॉमनली टू फोर डी के नाम से जाना जाता है। ये डेवलप किया गया था ड्यूरिंग वर्ल्ड वार सेकेंड के टाइम पे और नाइनटीन सिक्सटी के टाइम से ये इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है।
नेक्स्ट अगर ट्वेंटी एट क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो how many number of biogeographic zones are present in India? India में कितने number of biogeographic zones present है? चार, आठ, दस या पंद्रह। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option option C ten. India में total ten biogeographic zones present है इस टाइम। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन्थ अब इस वीडियो का जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, the world ecology is coined in 1866 by. सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको ये भी आ, ऐसे भी आ सकता है कि ecology की जो टर्म है, ecology जो टर्म वो कब दी गई थी, तो इसका ऑप्शन तो पहले बता दिया नाइन एटीन सिक्सटी सिक्स में। और किसने दी थी? चार्ल्स डार्विन ने, रॉबर्ट विटेकर ने, आर्थर टैंसले ने या अर्नस्ट हैकल ने। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option D Ernst Haeckel. Ernst Haeckel ने जो ecology एक टर्म है वो दी थी कब? 1866 में। तो जो ये अर्नस्ट हैकल थे, जो ये जर्मन साइंटिस्ट थे जिन्होंने 1866 में ecology टर्म को कॉइन किया था। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, who coined the term ecosystem? Ecosystem term किसने दी थी? आर्थर टैंसले ने, चार्ल्स बैबेज, मैक्स स्मिथ या जॉन रॉबर्ट ने? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A Arthur Tansley. Arthur Tansley ने जो टर्म है इकोसिस्टम वो दी थी, जिनको आर्थर टैंसले को फादर ऑफ इकोसिस्टम भी कहा जाता है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आज की वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट थर्टी MCQs बताए हैं ecology और environment के ऊपर। आपको कोई भी डाउट रहा होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगेगी या आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको शेयर करना मत भूलो। बेल आइकन को दबा दो ताकि ऐसी नंबर ऑफ वीडियोज़ मैं आपके लिए लेके आते चलूँ और आपको अपने एग्जाम के लिए कंटेंट प्रोवाइड होता चले। Thank you everyone.